hera pheri three से बाहर हुए akshay kumar ने तोड़ी चुप्पी, बताया आखिर क्यों कर दिया फिल्म करने से इनकार। बीते एक सप्ताह में hera pheri three को लेकर दो अपडेट आए हैं। पहले कहा गया कि akshay kumar आवारा पागल दीवाना टू और welcome three के साथ हेरा फेरी फ्रेंचाइजी को रिवाइव करने जा रहे हैं। फिर परेश रावल ने यह पुष्टि कर दी कि hera pheri three में akshay kumar की जगह kartik aryan राजू के रोल में नजर आएंगे। मीडिया में लगातार इस बात की चर्चा है कि akshay kumar अपनी popular comedy franchise Hera Pheri की अगली फिल्म का हिस्सा नहीं बनेंगे। उनकी जगह kartik aryan की फिल्म में मौजूदगी की पुष्टि हो चुकी है। लगातार सवाल उठ रहा है कि आखिर akshay kumar hera pheri three से बाहर क्यों हो गए हैं। अब खुद खिलाड़ी कुमार ने इसको लेकर अपनी चुप्पी तोड़ दी है। मीडिया में जो भी कयास लग रहे हो, akshay kumar ने इन बातों को माना। उन्होंने खुद अपने आप को इस फिल्म से अलग कर लिया है। akshay kumar ने एक इवेंट के दौरान कहा, अन्य कई लोगों की तरह मेरी भी अच्छी यादें हैं। मुझे भी बुरा लग रहा है कि इतने सालों में इसका हेरा फेरी तीसरा पार्ट नहीं बना। akshay kumar ने इस बातचीत में यह भी कहा कि उन्हें फिल्म ऑफर की गई थी, लेकिन इसकी स्क्रिप्ट से वो संतुष्ट नहीं थे, इसलिए उन्होंने इसे करने से इनकार कर दिया। इससे पहले एक रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा था कि प्रोड्यूसर फिरोज नाडियाडवाला हेरा फेरी फ्रेंचाइजी को आगे बढ़ाना चाहते हैं और वे जल्दी से जल्दी इस पर काम शुरू करना चाहते हैं। इसीलिए वे akshay kumar और kartik aryan दोनों से ही फिल्म को लेकर डिस्कशन कर रहे थे। akshay kumar इस फिल्म के लिए नब्बे करोड़ रुपए की फीस और प्रॉफिट में शेयर मांग रहे थे, जबकि kartik aryan ने फिल्म के लिए तीस करोड़ रुपए चार्ज किए हैं। फिरोज को लगा कि कार्तिक के साथ जाने में उन्हें फायदा है, इसीलिए उन्होंने इस फिल्म में साइन कर लिया। उन्हें बात फ्रेंचाइजी की करें तो इसकी पहली फिल्म हेरा फेरी साल दो हज़ार में रिलीज हुई थी, जिसे प्रियदर्शन ने निर्देशित किया था और नीरज वोरा ने इसकी कहानी लिखी थी। फिल्म में राजू यानी akshay kumar, श्याम यानी सुनील शेट्टी और बाबू भैया यानी परेश रावल की केमिस्ट्री को दर्शकों ने खूब पसंद किया था। फिल्म में गुलशन ग्रोवर, तब्बू, ओमपुरी और कुलभूषण खरबंदा की भी अहम भूमिका थी। फ्रेंचाइजी की दूसरी फिल्म फिर हेरा फेरी दो हज़ार छह में आई। फिर एक बार राजू, श्याम और बाबू भैया की केमिस्ट्री ने दर्शकों का दिल जीत लिया।
Bollywood Stars ke baare mein जानने के लिए देखते रहिए आपका अपना channel Bollywood Stars ke baare mein.